Hello everyone, welcome to OOkul. India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। आइए अपने इस full course on Indian economy for UPSC, PCS and SSC exams को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और हम लोग बात कर रहे हैं Indian Economic Development. जी हाँ, NCERT क्लास 11th की जो टेक्स्ट बुक है Indian Economic Development, उसको लेके हमने ये कोर्स स्टार्ट किया है ताकि हम लोगों को पहले एक इकोनॉमी का एक बेस हमारे माइंड में तैयार हो, हमारे कंसेप्ट जो है वो पहले हमें पता होना चाहिए कि हमें किस बेसिस पे जो है इकोनॉमी को समझना है या पढ़ना है, specially for the UPSC exams के लिए। ठीक है, तो इसी के तहत जो हमने इस बुक को स्टार्ट किया है, Chapter 5 में हम लोग इस बुक के पहुंच चुके हैं, Human Capital Formation in India. ये चैप्टर है कि भारत में मानव पूंजी निर्माण। पिछले पार्ट में हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया है, आज इसका पार्ट 2 रहने वाला है। पिछले पार्ट में हमने ये समझा था कि Human Capital क्या होती है, ठीक है, कि what is human capital, sources of human capital क्या है। जिस तरीके से हमने पढ़ा कि एजुकेशन में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, हेल्थ में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, अगर आप ऑन दी जॉब ट्रेनिंग में इन्वेस्ट कर रहे हैं, माइग्रेशन में इन्वेस्ट कर रहे हैं, या फिर लोगों को अगर नॉलेज चाहिए उसके लिए अगर इन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो इन सबसे क्या होगा कि Human Capital Formation जो है वो बिल्डअप होगा। ठीक है, ये हमने पढ़ा। उसके बाद हमने एक चीज और समझी थी कि फिजिकल कैपिटल और Human Capital के बीच में अंतर क्या है। तो आज हम इसी में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे थोड़ा सा कुछ और important concepts related to human capital. तो आगे बढ़ने से पहले मैं फिर से आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, जिनको वीडियो सीरीज पसंद आ रही है, वो प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को शेयर करें। कम से कम 10 लोगों में आप लोग वीडियोस को जरूर शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस कोर्स के बारे में, इस प्लेटफॉर्म के बारे में पता लग सके और उन सभी का भी फायदा जो है वो हो सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। काफी सारा कंटेंट यहाँ पर आप लोगों के काम का मिलेगा, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए सो that की नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो मिस ना हो। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से मैं इस मिशन के बारे में थोड़ा सा फिर से अपील करूंगा कि हमारा जो मिशन है to provide affordable education to all, इस मिशन में आप लोग अपना कंट्रीब्यूशन कीजिए। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जितना भी सपोर्ट आप लोगों की तरफ से आएगा उसका फायदा आप लोगों को ही मिलेगा। सिर्फ वीडियो कोर्सेज नहीं बल्कि आपको, अ, जो क्विजेज हैं प्लस नोट्स है वो सब चीज़ें भी मिलनी शुरू हो जाएंगी, लेकिन थोड़ा बहुत आप लोगों का सपोर्ट हमें इसमें ज़रूर चाहिए। तो स्कैन एंड पे का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, उसके हेल्प से आप लोग पेमेंट कर सकते हैं जो भी चाहें। बाकी नीचे यूपीआई आईडी भी दी गई है, OOkul at the rate Axis bank. और बाकी अगर कोई इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से या फिर डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के माध्यम से अगर पेमेंट करने के इच्छुक हैं तो उनके लिए भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए गए हैं। ठीक है, तो प्लीज़ इस मिशन में आप लोग जितना ज़्यादा हमारा सपोर्ट करेंगे उतना ही फ़ायदा इसका आप लोगों को मिलेगा और आप जैसे और भी बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो हैं उनको भी मिलेगा। ठीक है, और एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता दूं कि कल से हम लोगों हम लोगों ने आपसे एक ये चीज़ पूछनी शुरू की है कि how OOkul is helping you, कि हम आपकी किस तरीके से हेल्प कर रहे हैं। आप अगर स्कूल लेवल की पढ़ाई कर रहे हैं, इलेवन ट्वेल्थ में है, तब हम आपकी कैसे हेल्प कर रहे हैं। अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तब हम आपकी कैसे हेल्प कर रहे हैं। तो प्लीज़ इसके लिए आप अपना एक 50 टू 100 वर्ड्स में अपने जो थॉट्स हैं एक राइटअप लिख के हमारी ईमेल आईडी जो है that is OOkul dot C O at the rate Gmail dot com पर अपनी एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ के साथ इसको जितने जल्दी हो सकता है सेंड कर दीजिए, क्योंकि इसको हम अपनी जो वेबसाइट है उस पर टेस्टिमोनियल सेक्शंस में हम इसको यूज़ करेंगे और आपका जो राइटअप होगा और आपकी जो फोटो होगी वो हमारी वेबसाइट पर फीचर्ड रहेगी। ठीक है, तो प्लीज़ इसमें भी आप थोड़ा सा अपना जो कंट्रीब्यूशन है वो कीजिए और जितना जल्दी से जल्दी हो सकता है वो चीज़ों को आप लोग सबमिट इसके थ्रू भी कीजिए। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का पार्ट, चलते हैं बुक की तरफ। देखिए आज हमें बात करनी है human capital and economic growth, यानी कि जो मानव पूंजी है, जो Human Capital है और इकोनॉमिक ग्रोथ वो आपस में कैसे रिलेटेड है, यानी कि जो आर्थिक विकास है वो। ठीक है, आप देखिए सवाल यहां पर पूछा गया है, सवाल से शुरुआत की गई है कि who contributes more to a national income. National income में किसका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा, एक फैक्ट्री में जो काम करता हुआ वर्कर है उसका, या फिर एक सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल जो है उसका। ठीक है, अब देखिए यहां पर इसका जवाब भी कुछ दिया गया है कि we know that a labor skill of an educated person is more than that of an uneducated person and that of the former generates more income than the latter. ये हमने कल के पार्ट में बात की थी कि जो एजुकेटेड होगा, जो पढ़ा लिखा होगा, उसका जो लेबर स्किल है वो कैसा होगा, ज्यादा बढ़िया होगा, ज्यादा अच्छा होगा as compare to the uneducated person. ठीक है, और इस वजह से क्या होगा कि जो एजुकेटेड पर्सन है उसकी सैलरी जो होगी, उसकी जो इनकम होगी वो ज्यादा होगी। ठीक है, अब इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब क्या है? इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब है increase in the real national income of a country. किसी देश की जो राष्ट्रीय आय है, ठीक है, अगर वो बढ़ रही है तो that means your you have the economic growth. ठीक है, naturally the contribution of the educated person to economic growth is more than that of an illiterate person. ये सीधी सी बात है, फिर से वही बात है कि जो पढ़ा लिखा व्यक्ति है उसका जो योगदान होगा इकोनॉमिक ग्रोथ में या आर्थिक विकास में, वो एक अनपढ़ आदमी के मुकाबले क्या होगा, ज्यादा होगा, या कम पढ़े लिखे के मुकाबले क्या होगा, ज्यादा होगा। ठीक है, इसी तरीके से अगर हम बात करें हेल्थ को लेकर, if healthy person could provide uninterrupted labour supply for a longer period of time, then health is also an important factor for economic growth. ये हमने कल भी बात की थी कि जिस तरीके से अगर कोई व्यक्ति है, कोई एक लेबर है जिसकी हेल्थ अच्छी है, तो वो क्या करेगा, ज्यादा काम कर सकता है, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, उससे क्या होगा कि ग्रोथ जो है वो अपने आप बढ़ेगी। अगर लेकिन कोई उसी के कंपैरिजन में अगर कोई ऐसा लेबर है या कोई ऐसा वर्कर है जिसकी सेहत अच्छी नहीं है, तो वो काम नहीं कर पाएगा, और काम नहीं कर पाएगा तो उसका खुद का भी नुकसान है, क्योंकि उसको भी पैसे वगैरह, इनकम वगैरह नहीं मिलेगी, और इकोनॉमिक ग्रोथ भी जो है वो कहीं ना कहीं स्लो डाउन हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए हेल्थ भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है और एजुकेशन भी जो है वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर इसमें है। ठीक है, और साथ साथ और भी फैक्टर्स हैं। देखिए यहां पर लिखा गया है कि both education and health along with many other factors. हम कल बात कर चुके हैं on the job training, job market information and migration. ठीक है, इन सब में जो है इंपॉर्टेंट फैक्टर है increase in individuals income generating capacity. ये एक इंडिविजुअल की जो है इनकम जनरेटिंग कैपेसिटी को बढ़ाते हैं और उससे कहीं ना कहीं क्या है कि इनडायरेक्ट तरीके से आप कहेंगे कि जो देश का इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी होता है, ठीक है। This enhanced productivity of human beings and human capital contributes substantially not only towards increasing labor productivity but also stimulates innovations and creates ability to absorb new technologies. ये हम कल बात कर चुके थे कि अगर प्रोडक्टिविटी आपकी बढ़ती है, ठीक है, किसकी, ह्यूमन बींग्स की या ह्यूमन कैपिटल्स की अगर प्रोडक्टिविटी बढ़ती है तो उससे क्या होगा, एक तो लेबर प्रोडक्टिविटी तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी और उसके साथ साथ इनोवेशंस भी स्टिमुलेट होंगे, यानी कि जो इनोवेशंस है, जो नए नए तरीके हैं चीजों को करने के, ठीक है, उसमें क्या होगा, वो तेजी से बढ़ेंगे और नई टेक्नोलॉजीज को, नई तकनीक को क्या किया जा सकता है, अडेप्ट या एब्जॉर्ब किया जा सकता है, ठीक है। Education provides knowledge to understand changes in the society and scientific advancements, thus facilitate invention and innovations. तो एजुकेशन तो बहुत ज्यादा जरूरी है ही, ठीक है, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपको ये पता लगेगा कि सोसाइटी में क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं और साइंटिफिक एडवांसमेंट्स क्या-क्या हो रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि फिर इन्वेंशंस किए जा सकते हैं और इनोवेशंस, फिर से वही बात कि या तो नई चीज की खोज की जा सकती है या किसी पुरानी चीज को नए तरीके से करना, that is innovation, ठीक है। तो उसको किस तरीके से कर सकते हैं उसके बारे में थोड़ा सा चीजें जो है वो फैसिलिटेट होंगी या ज्यादा बढ़िया होंगी। Similarly, the availability of educated labor force facilitates adaptation और टू न्यू टेक्नोलॉजीज. ये हमने कल भी बात की थी कि किस तरीके से अगर आपकी जो लेबर फोर्स है वो एजुकेटेड है तो नई टेक्नोलॉजी का यूज किया जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Empirical evidence to prove that increase in human capital causes economic growth is rather nebulous. Nebulous का मतलब है धुंधला, ठीक है, जैसे एक बादल होता है नेबुला, ठीक है, नेबुलर हाइपोथेसिस होती है धुंधली सी जो बादल को लेकर होती है, तो that is basically, मतलब बेसिकली वो तो खैर अर्थ को फॉर्मेशन को लेकर है, ज्योग्राफी में हम लोगों ने पढ़ी है, ठीक है। तो एम्पेरिकल एविडेंस का मतलब यह है कि एक कोई ऐसा एविडेंस या कोई ऐसा तथ्य नहीं है जो ये प्रूफ कर दे कि Human Capital का अगर इंक्रीज हो रहा है और इकोनॉमिक ग्रोथ का आपस में रिलेशन क्या है, या फिर आप कहें कि अगर Human Capital में इंक्रीज हो रहा है तो उससे इकोनॉमिक ग्रोथ होगा ही होगा, ठीक है, मतलब वो उसका कॉज एंड इफेक्ट है, ऐसा होगा, ये रादर नेबुलस है, यानी कि इस तरीके की जो बातें हैं, इस तरीके के जो एविडेंसेस है वो बहुत धुंधले हैं। क्यों है? देखिए, there may be, these may be because of measurement problems, क्योंकि जो मेजरमेंट हो रहा है वो सही तरीके से नहीं हो रहा है। देखिए, एजुकेशन को हम लोग कैसे मेजर करते हैं? In terms of years of schooling, teacher pupil ratio and enrolment rates may not reflect the quality of education. अब हम जो भी बच्चा है या हम एजुकेशन को जो देखते हैं, अच्छी एजुकेशन या बुरी एजुकेशन, हम कैसे देखते हैं?
कि एयर्स ऑफ स्कूलिंग कितने हैं, कि बच्चे ने कितने साल तक की स्कूलिंग की है, कहीं वो बीच में ड्रॉप आउट तो नहीं है, ये चीज़ें हम देखते हैं। फिर हम देखते हैं किसी स्कूल कॉलेज में कि टीचर प्यूपल का रेशियो कितना है, यानी कि स्टूडेंट टीचर का रेशियो कितना है, ठीक है, कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट है और टीचर बहुत कम है और टीचर के ऊपर एक्सेसिव लोड हुआ है, ठीक है, ये चीज़ हम देखते हैं। इसके बाद हम एनरोलमेंट रेट्स देखते हैं। एनरोलमेंट रेट्स का मतलब वही है कि कितने लोग जो है वो एनरोल करते हैं स्कूल्स में और कितने लोग ऐसे हैं जो नहीं जाते हैं। अब लेकिन इन सारे के सारे मेजर से आप ये बताइए कि आप क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को एसेस कैसे कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए टीचर प्यूपल रेशियो कम है, मतलब टीचर ज्यादा है बच्चे बहुत कम है, मतलब आप कह सकते हैं कि एक टीचर है और 20 स्टूडेंट है, चलिए ये बहुत अच्छा टीचर पीपल रेशियो है। लेकिन इसके बाद भी क्या गारंटी है कि ये जो एक टीचर है ये इन 20 लोगों को अच्छे से क्वालिटी एजुकेशन दे रहा है? कोई गारंटी नहीं है, बिल्कुल सही बात है। इसी तरीके से ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, अगर ईयर्स ऑफ स्कूलिंग पूरी कोई बच्चा करता भी है, प्राइमरी एजुकेशन से लेकर क्लास ट्वेल्थ करता है, उसके बाद कॉलेज की पढ़ाई भी करता है, सब कुछ करता है, लेकिन फिर भी अगर उसको मान लीजिए अच्छी एजुकेशन नहीं मिलती है तो ये ईयर्स ऑफ स्कूलिंग के काउंट से कोई फर्क पड़ना ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए ये जो एक तरीके से मेजर है टू एसेस द एजुकेशन वो सही नहीं है, या आप कहेंगे कि एजुकेशन का जो मेजरमेंट का तरीका है वो सही नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, health services measured in monetary terms, life expectancy and mortality rates may not reflect the true health status of people living in the country. अब हेल्थ सर्विसेज को हम कैसे मेजर करते हैं? मॉनेटरी टर्म्स में, यानी कि कितना खर्चा हो रहा है हेल्थ सर्विसेज को लेने में, ठीक। लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है उसको देख के, और मोर्टेलिटी रेट कितना है। मोर्टेलिटी रेट मतलब होता है डेथ्स, कितना डेथ रेट है, ठीक है। तो अब इन सब चीजों से फिर से आपको यह कैसे पता लगेगा कि हेल्थ स्टेटस जो लोग हैं, किसी भी देश में रहने वाले जो लोग हैं, उनका हेल्थ स्टेटस क्या है? नहीं पता लग सकता, ठीक है। तो using the indicators mentioned above, an analysis of improvement in education and health sectors and growth in real per capita income in both developing and developed countries shows that there is a convergence in the measures of human capital, but no sign of convergence as of per capita real income. इसका मतलब क्या है कि जो डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज में हम अगर इन मेजर्स की बात करें, किस चीज के मेजर्स की, मेजर्स ऑफ Human Capital, ये तो एक दूसरे से कन्वर्ज करते हैं, मतलब एक दूसरे के आप कहेंगे कि एक जैसे हैं। लेकिन जो पर कैपिटा इनकम की अगर हम बात करते हैं, पर कैपिटा रियल इनकम की, तो उसमें कहीं भी कन्वर्जेंस नहीं दिखाई देता है। यानी कि देखिए, human capital growth in developing countries has been faster, but the growth of per capita real income has not been that fast. Developing countries की बात कर रहे हैं कि जो विकासशील देश है वहां पर क्या है कि Human Capital जो है उसकी ग्रोथ वो तो बहुत तेजी से बढ़ रही है, लेकिन जो पर कैपिटा आपकी रियल पर कैपिटा ग्रोथ है, ठीक है, पर कैपिटा रियल इनकम जो है वो तेजी से नहीं बढ़ रही है। तो इसका मतलब क्या है कि इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन ऐसा सच है ही नहीं, ठीक है। There are reasons to believe that the causality between human capital and economic growth flows in either direction, ठीक है, मतलब ये एक बिलीफ है। बिलीफ तो ऑब्वियस सी बात है कि ऐसा सोचने के पीछे कारण तो है ही है, लगे, लगेगा भी सबको ये ऐसा ही कि अगर Human Capital में ग्रोथ हो रही है, Human Capital अगर बढ़ रही है, तो इनकम भी जो है, जो नेशनल इनकम है या पर कैपिटा रियल इनकम है वो बढ़नी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं हो रहा है क्योंकि ये चीज जो है फैक्ट से हमें पता लग रही है। That is higher income causes building of high level of human capital and vice versa. That is high level of human capital causes growth of income. सीधी सी बात है कि अगर आपको देखिए Human Capital को अगर डेवलप करना है, ह्यूमन रिसोर्सेज से Human Capital को डेवलप करना है, तो हमने कल भी बात की थी और आज भी बात की है कि एजुकेशन सेक्टर में हमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा, हमें हेल्थ में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ऑन दी जॉब ट्रेनिंग में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, नॉलेज में इन्वेस्ट करना पड़ेगा और माइग्रेशन में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ये बेसिकली पांच फैक्टर जो है इस चैप्टर में मेंशन किए गए हैं। कुछ और फैक्टर अगर आप लोगों के माइंड में आते हैं, ठीक है, ये पढ़ने के बाद अगर आपको कुछ आपका माइंडसेट डेवलप होता है, कुछ सोच आप लोगों की विकसित होती है, और अगर आपको कोई और फैक्टर दिखाई देता है या जो सोर्सेज ऑफ Human Capital यहां पर बोला गया है, अगर वो आपको कोई और लगता है इन पांच के अलावा, ये पांच क्या क्या है, एजुकेशन, हेल्थ सेक्टर और on the job training, migration and information, इन पांचों के अलावा अगर आपको कोई और लगता है तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो यहां पर यही बोला गया है कि इन पांच सेक्टर में आपको अगर ग्रोथ करनी है, यानी कि ह्यूमन सेक्टर, अगर Human Capital को बढ़ाना है, ग्रोथ अगर उसकी करनी है, तो इन पांच सेक्टर में आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरी चीज यह है कि अगर Human Capital को हम बढ़ाते हैं या फिर अगर Human Capital ज्यादा है तो उससे क्या होगा कि जो ग्रोथ है कंट्री की या इनकम की वो भी बढ़ेगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे के साथ क्या है, रिलेटेड है, अगर एक चीज बढ़ेगी तो दूसरे को बढ़ना चाहिए। आगे देखिए, India recognised the importance of human capital in economic growth long ago. India ने इंपॉर्टेंस ऑफ Human Capital जो है कि मानव पूंजी की जो इंपॉर्टेंस है, जो महत्वता है, उसको काफी पहले ही एक तरीके से भांप लिया था। जो सेवेंथ फाइव ईयर प्लान आया था, यानी कि सातवीं पंचवर्षीय योजना आई थी, वहां पर क्या लिखा गया था, ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट, यानी कि इसको हम Human Capital ही मान के चलते हैं, has necessarily to be assigned a key role in any development strategy, particularly in a country with large population. ठीक है, ये चीज वहां पर बोली गई थी कि जो Human Capital है या जो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है उसको एक की रोल असाइन करना पड़ेगा किसी भी डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी में, यानी कि कोई भी डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी अगर बनाई जा रही है तो उसमें Human Capital की तरफ को ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। और वो भी ऐसे देश में खासकर जहां की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, इंडिया जैसे देश में। Trained and educated on sound lines, a large population can itself become an asset in accelerating economic growth and in ensuring social change in desired directions. तो ये बात सही है कि इतनी बड़ी हमारे पास पॉपुलेशन है, अगर हम उनको सही तरीके से ट्रेनिंग देते हैं, सही तरीके से अगर एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, तो ये जो इतनी बड़ी पॉपुलेशन है ये एक तरीके से आप कहेंगे कि बर्डन ना होते हुए ये एसेट बन जाएगी, ठीक है। अभी तो आप इसको कह सकते हैं कि अगर चीजें सही नहीं है, ठीक है, तो ये एसेट नहीं है, ये एक बर्डन है।
लेकिन अगर चीजें सही हो जाती हैं, सपोज करिए इसको इस तरीके से लीजिए, मान लीजिए फैमिली में एक, पांच लोगों की एक फैमिली है, ठीक है, जिसमें से कमाने वाला जो व्यक्ति है वो सिर्फ एक है, तो बाकी चार लोग एक तरीके से आप कह सकते हैं क्या है कि उसके ऊपर डिपेंडेंट है, या आप कह सकते हैं उसके ऊपर बर्डन है। लेकिन अगर वो जो एक व्यक्ति है, मान लीजिए उसके परिवार में तीन एडल्ट हैं, दो बच्चे हैं, ठीक है, मान लीजिए, तो वो तीन एडल्ट और दो बच्चे जो है उनमें से सिर्फ एक ही है जो व्यक्ति कमाता है, जो एक एडल्ट है। अब वो पांचों का जो परिवार है वो उसी की इनकम से चल रहा है। अगर मान लीजिए वो अपनी इनकम का कुछ पोर्शन जो है वो उन दो बच्चों के ऊपर जो अभी ह्यूमन रिसोर्सेज है उनके ऊपर अगर वो खर्च करता है, तो उससे क्या होगा कि आने वाले समय में वो एक Human Capital में डेवलप हो जाएंगे, और वो भी फिर क्या करेंगे, वो भी जब इनकम करेंगे, जब उनकी नौकरी वगैरह लगेगी, तो उसके बाद फिर वो भी फैमिली में सपोर्ट करेंगे। तो एक तरीके से आप देख सकते हैं कि फिर तब जाके क्या होगा कि वो जो पांच लोग थे उनमें से जो चार लोग थे वो एक के ऊपर बर्डन बने हुए थे, अब वो बर्डन नहीं है, they have, उनमें से जो दो हैं जिनको एजुकेशन मिली, जिन्होंने पढ़ाई करी है, जिनको अच्छी ट्रेनिंग वगैरह मिली है, इसके बाद जॉब वगैरह जिनकी लगी है, तो they have now become an asset. तो सिमिलरली यहां पर कहा गया है कि इंडिया जैसी इतनी बड़ी पॉपुलेशन का जो देश है, अगर यहां के लोगों को सही तरीके से ट्रेनिंग दी जाए, सही तरीके से एजुकेशन दिया जाए, तो ये इकोनॉमिक ग्रोथ में एक खुद ब खुद क्या बन सकते हैं, उसके लिए एसेट बन सकते हैं। ठीक है, चलिए I hope ये फैमिली वाले एग्जाम्पल से आप इस चीज को बिल्कुल अच्छे से कनेक्ट कर पाए होंगे और आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। It is difficult to establish a relation of cause and effect from the growth of human capital, that is education and health, to economic growth. ठीक है, कि ये रिलेशन जो है कॉज एंड इफेक्ट का जो रिलेशन है उसको एस्टैब्लिश कर पाना मुश्किल है बिटवीन दी, मतलब from the growth of economic develop, from the growth of human capital to economic growth. लेकिन हम ये देख सकते हैं यहां पर ऊपर एक टेबल दी गई है कि that these sectors have grown simultaneously, ये सेक्टर्स जो है ये एक साथ ही लगभग लगभग जो है वो ग्रो किए हैं। Growth in each sector probably has reinforced the growth of every other sector. ठीक है, आप यहां पर देखिए, अगर सन उन्नीस सौ इक्यावन की हम बात कर रहे हैं, रियल पर कैपिटा इनकम अगर सात हजार छह सौ इक्यावन थी, ठीक है, उसके बाद आप यहां पर देखिए कि infant mortality rate, mortality rate आप देखिएगा कम हो रहा है। देखिए यहां पर जो क्रूड डेथ रेट है और जो मोर्टेलिटी रेट है, चाहे इन्फेंट हो चाहे वो क्रूड डेथ रेट है, वो ज्यादा है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखिए मेल फीमेल की कम है, और यहाँ पर जो लिटरेसी रेट है वो भी कम है। अब जैसे जैसे ये इनकम बढ़ रही है, देखिए ये पर कैपिटा इनकम आपकी नाइनटीन एटी वन में बढ़ के बारह हजार हो जाती है, तो डेथ रेट यानी कि जो नेगेटिव चीजें हैं वो कम हो रही हैं। डेथ रेट देखिए कम हो गया दोनों का, उसके बाद जो आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी है ये पॉजिटिव चीज है, ये बढ़ गई, और जो लिटरेसी है वो भी बढ़ गई, यानी कि जो नेगेटिव चीजें हैं वो कम हो रही हैं, जो पॉजिटिव चीजें हैं वो एक तरीके से बढ़ रही हैं। सिमिलरली ये ट्रेंड जो है इसी तरीके से चलता रहेगा, जैसे जैसे आपकी इनकम जो है वो बढ़ती जा रही है उसी तरीके से चीजें जो है वो यहाँ पर बढ़ रही हैं। या आप इसको उल्टे तरीके से भी देख सकते हैं कि अगर लिटरेसी बढ़ रही है या फिर आप कहेंगे कि जो डेथ रेट वगैरह है, मोर्टेलिटी रेट है, डेथ रेट है, ये कम हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि हेल्थ सेक्टर के ऊपर पैसा ज्यादा खर्च किया जा रहा है, ठीक है, लिटरेसी बढ़ रही है, इसका मतलब एजुकेशन के ऊपर पैसा ज्यादा खर्च किया जा रहा है, ठीक है। तो इन सब चीजों की वजह से क्या है कि ये जो इनकम है ये बढ़ रही है। या फिर इसको वाइस वर्सा भी देखा जा सकता है कि अगर इनकम बढ़ रही है और इन चीजों के ऊपर खर्च किया जा रहा है तो आपका जो डेथ रेट है वो कम हो रहा है, जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो बढ़ रही है, जो लिटरेसी है वो भी बढ़ रही है, ठीक है। तो ये एक दूसरे से क्या है, रिलेटेड है, बट एक कोई इफेक्ट, कॉज एंड इफेक्ट का रिलेशन एस्टेब्लिश करना पॉसिबल नहीं है। बट डेटा से ये चीजें दिख रही हैं कि इनके बीच में इस तरीके का रिलेशन है ऑन दी पैरेलल लाइन, कि अगर एक चीज बढ़ रही है तो दूसरे भी जो है वो बढ़ेगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The draft National Education Policy 2019 states that India aspires to take its place beside the United States and China as the third largest economy by 2030 and 32। यानी कि इंडिया जो है, इंडिया की आकांक्षा है, उम्मीद है कि इंडिया जो है यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना के बाद दुनिया की सबसे बड़ी तीसरी, तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी या अर्थव्यवस्था बन जाएगा 2030 या 2032 तक। India is the sixth largest economy now and will and we will reach 5 trillion economy in 5 to 7 years, taking us to fourth और फिफ्थ पोजीशन। ठीक है, यानी कि अभी ये बोल रहा है कि हमारी जो इकोनॉमी है वो सिक्स्थ लार्जेस्ट है, ठीक है, सिक्स्थ लार्जेस्ट है। तो चलिए अब यहां से सवाल आप लोगों से बनता है, इकोनॉमी के मामले में देखिए यूएस सबसे नंबर 1 पे है, चाइना है, उसके बाद सिक्स्थ पे इंडिया है, यानी कि बीच में 3 और होंगे, ठीक है, इस तरीके से होगा ना। देखिए यूएस नंबर 1 है, यूएसए, इसके बाद चाइना है। तो आपको बताना है कि चाइना क्या नंबर 2 है, बताना है, ठीक है, मैं आपको जवाब नहीं दूंगा। 3, 4, 5 और 6, इंडिया है छठे नंबर पे। अब आपको पहली बात तो ये बताना है कि एक इसमें से चाइना है और बाकी 3 और होंगे, तो आपको ये 2, 3, 4 और 5 का जो गैप है इसको फिल करना है, ठीक है। और नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये 3, 4, 5, 6 कौन कौन से हैं, ठीक, क्योंकि ये चीजें पता होनी चाहिए, क्योंकि तभी आप एक बढ़िया आंसर जो है वो मेंस में लिख पाएंगे, ठीक है। India is the sixth largest economy अभी है और 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी हम लोग हो जाएंगे 5 से 7 साल में, और तब हमारी जो पोजीशन है वो चौथी या पांचवी के आसपास होगी। इसके बाद 2030-32 की हम बात करते हैं तो we will be the third largest economy at over 10 trillion. तब हमारी जो इकोनॉमी है पूरी की पूरी जो अर्थव्यवस्था है वो 10 ट्रिलियन से ज्यादा होगी। Our 10 trillion economy will not be driven by natural resources but by knowledge resources. अब ये स्टेटमेंट अगर, अगर आपको ये स्टेटमेंट आने वाले 1 या 2 साल में या 2020 में या 2021 में या 2022 में अगर आपको इसके ऊपर ऐसे लिखने को आ जाए तो आश्चर्य मत कीजिएगा, ठीक है। यूपीएससी ने पहले भी ऐसा काम किया हुआ है कि NCERTs में से वो एक लाइन उठा लेते हैं जो उनको बड़ी अच्छी सी लगती है और उसके ऊपर वो बता देते हैं कि ऐसे लिखिए। अब ये मैं आपको लाइन बता रहा हूं कि बहुत ही ज्यादा बढ़िया लाइन है कि हमारी जो 10 ट्रिलियन की इकोनॉमी अगर हो जाएगी, अब वो नॉलेज रिसोर्सेज से ड्रिवन नहीं होनी है, वो नेचुरल रिसोर्सेज से ड्रिवन नहीं होनी है, वो नॉलेज रिसोर्सेज से ड्रिवन होगी, ठीक है। तो इसके ऊपर यूपीएससी आपसे ऐसे लिखवा सकता है। अगर आप लोगों की मंशा है तो मैं कहूंगा कि अभी से अगर आप चाहें तो ऐसे इस पर लिख लें एक, या इस पर लिखने की तैयारी करें, ठीक है, धीमे धीमे आपको जहां से भी जो रिसोर्सेज मिलते हैं आप उस पर ऐसे लिखना जो है स्टार्ट कर दें या इसके बारे में सोचना स्टार्ट कर दें, क्योंकि आने वाले एक या दो साल के बाद, क्योंकि जब ये बात हो रही है और ये बात अभी भी चल रही है कि इंडिया की इकोनॉमी इतनी है और ये बढ़ेगी और थर्ड लार्जेस्ट हो जाएगी, पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी हम लोग पाँच से सात साल में हो जाएंगे, तो एक से दो साल में, मैं कह रहा हूं बीस भी हो सकता है, इक्कीस या बाईस, इन दो तीन सालों में इस स्टेटमेंट के ऊपर या इसके इर्द गिर्द कुछ भी रिलेटेड ऐसे लिखने को यूपीएससी जरूर पूछ रहा है। ये आप मेरे से हंड्रेड परसेंट गारंटी लिख के ले लीजिए, ठीक है। और आपको हो सकता है कि एग्जैक्टली यही लाइंस वहां पर लिखी मिल जाए कि इसके ऊपर आपको ऐसे लिखना है, तो आप आश्चर्य में मत पड़िएगा, ठीक है। तब आप उस समय मुझे जरूर याद कीजिएगा कि मैंने ऐसा जरूर आप लोगों को बोला था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। फिलहाल यही चीज बात है कि जो हमारी दस ट्रिलियन की इकोनॉमी हो जाएगी वो नेचुरल रिसोर्सेज से तो नहीं चलने वाली, उसके लिए हमें नॉलेज रिसोर्सेज की जरूरत जो है वो पड़ेगी। We have not looked ahead into the implications of being the world's third largest economy, ठीक है, कि जब हम विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएंगे तो उस समय इंप्लीकेशंस क्या होंगे, उसका असर क्या होगा, ये चीजें भी हमें समझनी पड़ेंगी। It will be a totally different environment, उस समय फिर टोटली डिफरेंट एनवायरनमेंट जो है वो हो जाएगा, ठीक है। Ecosystems force us to think differently and achieving this milestone will have ramifications all across the country. तो इसका जो असर है वो देश में हर जगह पड़ेगा। Are we ready to take our place beside the USA and China as the top three largest economies of the world and be confident of sustaining it in the following years? तो यहां पर फिर से सवाल पूछा जा रहा है कि क्या हम इस चीज के लिए तैयार हैं, क्या इस स्थिति के लिए हम तैयार हैं कि हम यूएसए और चाइना के बाद तीसरी सबसे बड़ी लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाए? ऐसा हो सकता है। और क्या हम इतने कॉन्फिडेंस हैं, क्या इतना आत्मविश्वास हम में है कि हम उस पोजीशन को सस्टेन कर लेंगे आने वाले सालों में? तो इसके लिए क्या है, we will need a knowledge society based on a robust education system. जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत ज्यादा रोबस्ट होना चाहिए। रोबस्ट का मतलब है मजबूत, ठीक है, टिकाऊ होना चाहिए। With all the requisite attributes and characteristics in the context of changes in knowledge demands, technologies and the way in which society lives, ठीक है। तो इस तरीके की जो हमारी रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट्स हैं और जो कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे किसके कंटेक्स्ट में, कि जो नॉलेज डिमांड हमारी चेंज होगी, क्योंकि अभी के हिसाब से जो चीजें चल रही हैं, अगर हम थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाते हैं आने वाले दस से बारह सालों में, तो फिर जिस तरीके से चीजें अभी चल रही हैं अगर वैसे ही चलेंगी तो काम बनने वाला नहीं है, ठीक है। जो चेंज इन नॉलेज होगा, नॉलेज की डिमांड में जो चेंज आएगा उसको लेकर हमें चीजें करनी पड़ेंगी, जो टेक्नोलॉजी में चेंज आएगा उसको लेकर हमें चीजें करनी पड़ेंगी, और जिस तरीके से लोग सोसाइटी में रहते हैं, in which the society lives, उसके हिसाब से भी फिर जो रिक्वायर्ड चेंजेस हैं वो बिल्कुल करने पड़ेंगे, ठीक है।
This policy vision suggests how human capital formation in India will move its economy to a higher growth trajectory. तो इसलिए ये पॉलिसी विजन जो हमारा है वो हमें ये बताएगा, वो या ये सजेस्ट करता है कि जो हमारा Human Capital Formation है, जो मानव पूंजी का जो निर्माण है भारत में, वो किस तरीके से जो भारत की अर्थव्यवस्था है, जो इकोनॉमी है, उसको हाई ग्रोथ ट्रेजेक्टरी की तरफ लेके जाएगा। ठीक है, चलिए थोड़ा सा आगे और देखते हैं। Human capital and human development, ठीक है, मानव पूंजी और मानव विकास। देखिए, the two terms sound similar but there is a clear distinction between them. ये जो दो वर्ड्स हैं, Human Capital और ह्यूमन डेवलपमेंट, ये सुनने में, देखने में, पढ़ने में एक जैसे लगते हैं, पर इनके बीच में जो है अंतर है। ठीक है, और वो क्या अंतर है अभी हम देखते हैं। Human capital considers education and health as a means to increase labour productivity. अब बड़े ध्यान से समझिएगा, ठीक है, ये भी कुछ ऐसे टॉपिक है ना जिनके ऊपर यूपीएससी का ध्यान मैं कह रहा हूं कि रहेगा और रहता है, पिछले बार भी रहा है, पहले भी यूपीएससी ने ये काम किए हैं कि इस तरीके के टॉपिक्स में से ऐसे वो देता रहा है। ठीक है, तो आप ध्यान से इन चीजों को समझिएगा। तो कोई लोग जो ये सवाल पैदा कर रहे थे, खासकर मैं आप लोगों को एक, मतलब आप लोगों के मन से ये डाउट को निकाल दूं। कुछ लोगों ने हमसे ये पूछा था कि क्लास इलेवेंथ की जो इकोनॉमी है, ये वाली बुक जो हम कवर कर रहे हैं Indian Economic Development, वो यूपीएससी के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, या इस तरीके का मैं कहूंगा कि मार्केट में भ्रम फैलाया जा रहा है कि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर इकोनॉमी की बात आती है तो दो चार राइटर्स की जो बुक है वो आप पढ़ लीजिए और वहीं से आपका काम बन जाएगा। वो कौन कौन से फेमस राइटर्स हैं वो आप सभी लोगों को पता होंगे जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, और बाकी जो नहीं कर रहे हैं यूपीएससी की तैयारी, जो स्कूल के स्टूडेंट हैं, उनको वो नाम पता होने की जरूरत है भी नहीं। ठीक है, और बाकी अगर बात करी जाए ज्योग्राफी जैसे सब्जेक्ट की, तो ज्योग्राफी में भी ज़्यादातर ये देखा जाता है कि क्लास ट्वेल्थ की जो आपकी ह्यूमन ज्योग्राफी है या फिर इंडिया पीपल इकोनॉमी है, उसको लोग निग्लेक्ट करते हैं। सिर्फ फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ के जाते हैं, इंडियन फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ते हैं, वर्ल्ड की फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ते हैं, वो सब चीज़ें पढ़ते हैं, लेकिन ह्यूमन ज्योग्राफी के पार्ट को निग्लेक्ट करते हैं, उसको चीज़ें नहीं समझते हैं। प्रॉब्लम क्या क्रिएट होती है इससे कि आपका जो एक होलिस्टिक व्यू बनना चाहिए वो नहीं बन पाता। अब जैसे मैं आपको यहाँ पर ये human capital and human development के ऊपर चीज़ें बता रहा हूँ, अब आपको क्या लगता है कि प्रीलिम्स में से इसमें क्वेश्चन आएगा? चांसेस बहुत कम है, चांसेस जो है वो बहुत कम है कि प्रीलिम्स में से इस बुक में से एक भी क्वेश्चन आएगा। But prelims is not the final destination. आप लोगों को पता है प्रीलिम्स एक, एक हर्डल है जिसको आपको पार करना है, और मेन जो परीक्षा है वो मेंस की है। जो मेंस की एग्जामिनेशन है वो आपका मेन हर्डल है, या मेन मैं कहूंगा कि एक real test of character and real test of knowledge है। तो उसके ऊपर आपको ज्यादा फोकस करना है। अगर आप चीजों को अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक है, जो यहां पर चीजें पढ़ाई जा रही हैं उनको अगर आप पढ़ रहे हैं, कंसेप्ट्स जो है वो आप समझ रहे हैं, चीजों को आप समझ रहे हैं, उसके ऊपर आप अपने अगर करंट अफेयर्स के साथ और चीजों को सप्लीमेंट कर रहे हैं, तो आपका प्रीलिम्स तो खुद ब खुद निकल जाएगा, उसमें कोई चिंता की बात है ही नहीं। ठीक है, तो प्रीलिम्स के ऊपर आप बिल्कुल ऐसे मतलब जी जान लगा के फोकस मत किया कीजिए कि प्रीलिम्स ही निकालना है, क्योंकि अगर प्रीलिम्स आप निकाल भी लेते हैं और मेंस में अगर आप कहीं थोड़ा बहुत नंबरों से अगर रह जाते हैं तो फिर से आपकी जो कहानी है वो वहीं बिल्कुल जीरो पे आ जाएगी और अगले साल से आपको फिर से प्रीलिम्स की तैयारी जो है वो करनी पड़ेगी। तो प्रीलिम्स निकलने या नहीं निकलने से कुछ नहीं होना है, मतलब निकालना तो जरूरी है, ऑब्वियसली बात है, लेकिन सिर्फ प्रीलिम निकालना ही मकसद नहीं है, ठीक है। मेंस के ऊपर जो है ज्यादा फोकस करना है। इसलिए जो यूपीएससी के एस्पिरेंट्स हमारे हैं उनको मैं बता दूं कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं या जो स्कूल के बच्चे भी हैं जो करने की तैयारी सोच रहे हैं, जो ग्रेजुएशन के हैं या जो स्कूल लेवल में है, अगर कोई चाह रहे हैं कि हम लोग तैयारी करेंगे तो मैं आपको बता दूं कि पहले दिन से अपनी तैयारी को आप मेंस के टारगेट पर रखिए कि अपने मेंस क्लियर करना है बस। अगर मेंस क्लियर करने का टारगेट आप लेके चलेंगे तो प्रीलिम्स आपका मैं बता रहा हूं कि अगर भगवान भी आ जाएगा तो वो भी नहीं रोक सकता, ठीक है। अगर आपने मेंस की तैयारी अच्छी की है, ईमानदारी से की है तो ठीक है, नहीं तो बाकी तैयारी तो फिर दुनिया में आपको पता ही है कि पांच लाख लोग और भी कर ही रहे हैं, हर साल पांच लाख लोग पेपर देते हैं, लेकिन कितने उसमें से सफल होते हैं ये आप लोगों को भी पता है, ठीक है। तो ईमानदारी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और चीज़ों को निग्लेक्ट नहीं करना है। ये नहीं समझना है कि इस बुक में से प्रीलिम्स में कुछ नहीं आ सकता है या कंसेप्ट नहीं है या मार्केट में लोग वही जो दो चार ऑथर्स की बुक है वही पढ़ रहे हैं, वही पढ़ा रहे हैं तो वही पढ़ना है। अगर वो तो सभी पढ़ रहे हैं, उसमें से क्या होगा कि प्रीलिम्स के क्वेश्चन आएंगे। अगर आप लोगों की थिंकिंग डेवलप हो रही है, आप लोग चीज़ों को समझ रहे हैं, हम भी बाद में कवर करेंगे चीज़ों को, तो उससे आपका प्रीलिम्स तो निकल ही जाएगा। तो प्रीलिम्स आप निकालने के बाद फिर करेंगे क्या, जब तक आपका मेंस में जो है पकड़ नहीं होगी तो आप करेंगे क्या, ठीक है। तो इस बात को बड़े अच्छे से समझ के चलिए कि आपको हमेशा और हमेशा सिर्फ और सिर्फ मेंस पे फोकस रखना है, प्रीलिम्स तो आपका खुद ब खुद जो है वो निकल जाएगा, ठीक है। इसीलिए मैं फिर से कुछ लोगों को ये बताना चाहूंगा कि जिनके मन में ये डाउट है कि ये बुक इंपॉर्टेंट है या नहीं है, या मार्केट में इस तरीके की बातें कही जा रही हैं कि ये बुक इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको नहीं पढ़ना चाहिए ये वो, तो प्लीज़ आप ये सारी जो भ्रम की बातें हैं, ठीक है, जो डाउट्स, जो डिलेमा क्रिएट किए जा रहे हैं मार्केट में, उसको आप छोड़ दीजिए, क्योंकि मार्केट ने अपना पेट भी पालना होता है, ठीक है। सीधी बात यह है कि मार्केट में जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, जितने भी कुछ है, सबको अपना पेट पालना होता है, तो वो अपने अपने हिसाब से बातें करते हैं। और वहाँ पर क्या होता है कि एक हवा चलाई जाती है चीज़ों को लेकर, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि वो इतने बड़े प्लेयर हैं इस मार्केट में कि अगर वो कुछ भी चीज़ कहेंगे तो वो पत्थर की लकीर बनने में टाइम नहीं लगता है, ठीक है। तो इसलिए आप थोड़ा सा अपनी जो विवेक शक्ति है, जिसको बोलते हैं कॉन्शियंस, ठीक है, उस कॉन्शियंस की पावर का यूज कीजिए, थोड़ा बहुत चीज़ों को समझिए। अगर आपको कोई भी तकलीफ कहीं पर भी महसूस हो रही है, किसी भी चीज़ को लेकर मैं कह रहा हूं, अगर चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं, तो हमने आपको हमारी ईमेल आईडी दी हुई है, ठीक है। बाकी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में आप लिख ही सकते हैं। कोई अगर और गंभीर समस्या है, कोई और अगर आपको बिल्कुल ही चीज़ें नहीं समझ में आ रही है या कुछ भी है, तो ईमेल आईडी हमारी आपके पास है। अगर उसके बाद भी मैं आपको एश्योरेंस दिलाता हूं कि अगर आपकी तकलीफ ऐसी होगी कि वो ईमेल के माध्यम से हल नहीं की जा सकती होगी, तो मैं आपको खुद कांटेक्ट करके आपसे पर्सनली बात करूंगा। और अगर मान लीजिए पर्सनली सिर्फ बात करके भी अगर चीज़ें नहीं मतलब सॉल्व हो रही है प्रॉब्लम, तो मैं आपको ये एश्योरेंस दिलाता हूं कि आप मुझसे जहां मिलने की कोशिश चाहेंगे मैं आपकी वहां मिलके भी पर्सनली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा, ठीक है। क्योंकि मैं यहां पर वही आपको बता रहा हूं कि हम यहां पर कोई पैसा कमाने के लिए नहीं बैठे हैं, हम यहां पर सिर्फ एक मिशन के तौर पर काम कर रहे हैं। इस बात की गंभीरता को आप लोग समझिए, ठीक है। इससे ज्यादा मैं कुछ बोल नहीं सकता, ठीक है, कि आप कमेंट सेक्शन में अपनी परेशानी जो है बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। ईमेल आईडी आपके पास है, अगर ईमेल आईडी में भी आप चाहेंगे तो मैं आपसे पर्सनली बात करूंगा, ठीक है। अगर आप बात करने से भी नहीं होगा, मतलब फ़ोन वगैरह पे बात करने से भी अगर नहीं बात बनेगी, तो मैं आपसे मिलके भी आपकी जो बातें हैं वो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। चलिए, इससे ज़्यादा support I don't have, I don't give इससे ज़्यादा सपोर्ट, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं क्या लिखा गया है। फिलहाल थोड़ा सा ज्ञान की बातें तो होती रहती हैं और होनी भी चाहिए ताकि चीज़ें जो है वो एक मोटिवेशनल लेवल पर एक अच्छे स्तर पर बनी रहे। चलिए आगे देखते हैं। Human development is based on the idea that education and health are integral to human well-being because only when people have the ability to read and write and the ability to lead a long and healthy life, they will be able to make other choices which they value. ठीक है, अब देखिए यहां पर क्या लिखा गया है कि जैसे हमने कल भी बात की थी कि एजुकेशन के ऊपर खर्च करना है और हेल्थ के ऊपर खर्च करना है। इससे क्या होगा कि Human Capital जो है वो बढ़ेगी, ठीक है। Human Capital बढ़ेगी तो उससे क्या होगा कि बाद में जाके जो लेबर प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ेगी और इनकम बढ़ेगी इंडिविजुअल्स की भी और देश की भी, ठीक है। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये तो मीन्स है, यानी कि अगर आप Human Capital की बात करते हैं तो उसके लिए एजुकेशन और हेल्थ जो है ये एक मीन्स है, साधन है, ठीक है, Human Capital को डेवलप करने के लिए। लेकिन अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो उसमें ये फिर मीन्स नहीं है, क्योंकि उसमें ये जरूरतें हैं। एजुकेशन मिलना लोगों को और हेल्थ सर्विसेज मिलना, ये उसमें जरूरतें हैं, ये उसमें मीन्स नहीं है, ठीक है। क्योंकि जब तक लोगों के पास ये एबिलिटी नहीं होगी लिखने पढ़ने की और उनकी हेल्दी लाइफ नहीं होगी तो वो अदर कुछ चॉइसेस जो है वो नहीं कर सकते। ये बात मैंने पहले भी की है कि जिसके पास एजुकेशन अच्छी नहीं है उसको अपना फ्यूचर डिसाइड करने की उसके पास फ्रीडम है ही नहीं। तो वहीं से जो उसका ह्यूमन डेवलपमेंट है या जो मानव विकास है वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि रुक सा जाएगा जिसके पास एजुकेशन नहीं होगी। सेम बात हेल्थ के लेकर है, अगर किसी पर्सन की हेल्थ अच्छी नहीं है तो वो भी अपने फ्यूचर के बारे में चीजें जो है डिसाइड नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों जो है हम बात कर रहे हैं Human Capital की, तो ये उसके लिए एक मीन्स है, और अगर बात करें ह्यूमन डेवलपमेंट की तो उसके लिए ये एक जरूरत है, ठीक है, ये उसका एक पार्ट है, ये मीन्स नहीं है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं।
Human capital treats human beings as the means to the end, ठीक है, क्योंकि Human Capital ह्यूमन बींग्स को क्या ट्रीट करता है, as a means to the end, और एंड क्या है, इंक्रीज इन द प्रोडक्टिविटी। तो उसमें क्या है कि मुख्य जो मकसद है Human Capital के एस्पेक्ट्स अगर हम बात करते हैं, उसके संदर्भ में अगर हम बात करते हैं तो प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, और प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो क्या होगा, तनख्वाह बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी इंडिविजुअल्स की भी और देश की भी। तो उसमें क्या है कि ह्यूमंस को एक टारगेट माना जाता है, या आप कह सकते हैं कि एक माध्यम है वो भी, ठीक है। लेकिन और इसी में देखिए आगे दिया गया है कि in this view any investment in education and health is unproductive if it does not enhance output of goods and services. देखिए अब यहां पर कितनी बढ़िया बात कही गई है कि एजुकेशन और हेल्थ अगर आप लोगों को दी जा रही है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो भी एजुकेशन और हेल्थ आपको प्रोवाइड कर रहा है वो स्वार्थ है। आप इस बातों से ये समझ सकते हैं कि वो स्वार्थ की भावना से आप चीजों को दी जा रही है, क्योंकि आपकी अगर एजुकेशन अच्छी होगी, आपका अगर हेल्थ अच्छा होगा, तो आप फिर क्या है कि Human Capital में एक कन्वर्ट होंगे और उससे क्या है कि प्रोडक्टिविटी जो है वो बढ़ेगी, ठीक है। किस किस तरीके से बढ़ेगी वो हम सब चीजें पीछे बात कर चुके हैं। तो इसका मतलब आप एक तरीके से कह सकते हैं कि आपको एजुकेशन देना या आपको हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करना ये स्वार्थ की बात है, ठीक है। अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से बात करें तो ह्यूमन बींग्स जो है वो खुद में एक एंड है, मतलब ह्यूमन बींग्स जो है वो अल्टीमेट बेनिफिशियरी है चीजों की, ठीक है। Human welfare should be increased through investment in education and health even if such investments do not result in higher labour productivity. तो अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो वहां पर जैसे मैंने आपको बताया कि एजुकेशन और हेल्थ जो है एक जरूरत है, ठीक है, तो वो प्रोवाइड करनी जरूरी है, चाहे उससे ह्यूमन प्रोडक्टिविटी या लेबर प्रोडक्टिविटी बढ़ रही हो या नहीं बढ़ रही हो, हमें उससे मतलब नहीं है। लेकिन अगर Human Capital की बात कर रहे हैं तो उसका मेन टारगेट ही है या उसका जो मेन लक्ष्य है वो लेबर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना ही है। और वहां पर एजुकेशन और हेल्थ आप लोगों को इसीलिए प्रोवाइड कराई जा रही है ताकि आप आने वाले समय में ह्यूमन रिसोर्स जो अभी है बाद में Human Capital बन जाएंगे और तब क्या करेंगे आप, प्रोडक्टिविटी में बढ़ाने में योगदान करेंगे। अगर आप प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में योगदान नहीं करते हैं तो आपके ऊपर जितना भी पैसा एजुकेशन में, हेल्थ में और बाकी जितनी भी चीजें हैं ट्रेनिंग वगैरह में खर्च किया जाता है वो सारा का सारा बर्बाद समझा जाएगा। This is based on the perspective of human capital, ठीक है। लेकिन ह्यूमन डेवलपमेंट में ये अलग है। तो अब आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से Human Capital और ह्यूमन डेवलपमेंट जो एक से लगने वाले वर्ड हैं उनमें कितना ज्यादा बड़ा अंतर है, ठीक है। Therefore, basic education and basic health are important in themselves, irrespective of their contribution to labor productivity. In such a view, every individual has a right to get basic education and basic health care. That is, every individual has the right to be literate and lead a healthy life. तो ह्यूमन डेवलपमेंट के संदर्भ में ये बात की जा रही है कि हर व्यक्ति का ये एक मूलभूत अधिकार है कि उसके पास एक बेसिक शिक्षा होनी चाहिए, बेसिक हेल्थ केयर उसको मिलनी चाहिए, ठीक है। भले ही वो लेबर प्रोडक्टिविटी उससे बढ़ रही हो या नहीं बढ़ रही हो, उससे हमें मतलब नहीं है। लेकिन ये सारी बातें कब की जा रही हैं, फिर ध्यान रखिएगा, ह्यूमन डेवलपमेंट या मानव विकास की जब हम बातें कर रहे हैं तब। अगर Human Capital की बात कर रहे हैं तो वहां पर इन चीजों का मकसद नहीं है, वहां पर सिर्फ और सिर्फ मकसद है लेबर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, ठीक है, अगर किसी भी तरीके से लेबर प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ रही है तो आपके ऊपर या किसी भी और ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर जितना भी पैसा खर्च किया जा रहा है, चाहे वो एजुकेशन में हो, चाहे हेल्थ सेक्टर में हो, चाहे ट्रेनिंग में हो, उसका कोई फिर आउटपुट नहीं है और उसका कोई मतलब वहां पर नहीं रह जाता है। ठीक है, चलिए तो आज इतना ही रखते हैं। थोड़ा सा पार्ट इस चैप्टर का और बचा हुआ है, उसको हम कल के अपने जो क्लास होगी कल वाले में उसमें कवर कर लेंगे। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज लाइक ज्यादा से ज्यादा, शेयर ज्यादा से ज्यादा, ठीक है, ये दो ही काम आप लोगों को करने हैं, लाइक ज्यादा से ज्यादा करना है और शेयर जो है वो भी ज्यादा से ज्यादा करना है। ठीक है, बाकी हमसे ज्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का यूज आप लोग करते रहिए। उसमें आप लोग जो ग्रुप्स वगैरह है उनको ज्वाइन कीजिए, पेजेस वगैरह को फॉलो कीजिए, क्योंकि वहां पर भी जब आप लोग होंगे तब हम चीज़ों को थोड़ा सा आप लोगों को देना वहां पर शुरू करेंगे। हो सकता है कि वहां पर आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस वगैरह जो है, जैसे कि अगर आप फेसबुक पर अगर आप आते हैं तो एक क्वेश्चन हो सकता है कि आप लोगों के लिए पोस्ट कर दिया जाए डेली का मेंस के हिसाब से। ठीक है, तो वो सारे के सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप उनको जाके ज्वाइन कर लीजिए, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। और बाकी अगर कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो उसके लिए मैंने आपको बता दिया है कि नीचे कमेंट सेक्शन भी है, हमारी ईमेल आईडी भी है, वहां पर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ईमेल आईडी मैं आप लोगों को यहाँ पर फिर से बता देता हूँ एक बार, OOkul dot C O at the rate Gmail dot com. ठीक है, इस पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। और अगर आपकी समस्या ज़्यादा ही गंभीर होगी किसी भी बात को लेकर, ठीक है, तो I am personally there for you. आप हमेशा एश्योर्ड रहिए कि आप लोग बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं, किसी भी कदम पर अकेले नहीं है। कोई आपका साथ दे या ना दे, ठीक है, कोई भी का मतलब है कोई भी, ठीक, समझ सकते हैं अब आप, कोई भी आपका साथ दे या ना दे, OOkul आपके हमेशा साथ है, मैं आपके हमेशा साथ, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.